सभी दोस्तों का एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, नारियल तोड़ना बहुत ही जटिल काम हमें सबको लगता है। आज आपको नारियल के बारे में ऐसी कमाल की चीज़ें बताने वाली हूँ कि जिन्हें आपने पहले कभी नहीं नोटिस किया होगा। देखेंगे कितना आसान होता है। सबसे पहले तो नारियल में आपके जो ऊपर तीन आँखें देखते हैं ना, ये जो थ्री आईज़ हैं, तो आप सबसे पहले ये नोटिस कीजिए, ये जो तीन आँखें होती हैं ना, इसमें से जो एक आँख होती है वो बहुत ही सॉफ्ट होती है, जिससे आप जो है नारियल का पानी निकाल सकते हैं। तो चलिए पहले चाकू लगा के इस तरीके से देखते हैं। तो देखिए पहले वाले में तो चाकू नहीं जा रही थी और दूसरे वाले में देखिए ये बिल्कुल एकदम जैसे सॉफ्ट, बिल्कुल जैसे आप आलू में चाकू को घुसाते हैं बिल्कुल उस तरीके से। देखिए दो बिल्कुल हार्ड हैं, तीसरी जो है वो सॉफ्ट थी। तो आपको क्या होता है, सबसे पहले पानी निकालना होता है हमें। तो ज़्यादातर क्या होता है, जब आप तोड़ के पत्थर में पटक करके नारियल फोड़ते हैं तो आपका सारा जो नारियल का पानी है वो वेस्ट चला जाता है, बेकार चला जाता है। तो अब आप इस तरीके से कीजिएगा कि तीन तीनों आँख को आप चेक कर लीजिए, चाकू से भी कर सकते हैं, किसी चम्मच से भी कर सकते हैं, या फिर जो स्क्रू ड्राइवर होता है, पेचकस होता है, उससे भी आप इस तरीके से इससे पानी निकाल सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से स्क्रू ड्राइवर इसमें डाल दिया और इतना बढ़िया से इसमें छेद बन गया है। बहुत ही सॉफ्ट ये होती है जो थर्ड आई होती है। और अब जितना भी पानी है इस तरीके से हम इसमें से निकाल लेंगे। तो ये का, काफ़ी मैच्योर हो गया है ये जो नारियल है, यानी काफ़ी दिनों से घर पे रखा हुआ है, तो इसका जो पानी है वो सूख गया है। अदरवाइज़ जो आपका सॉफ्ट नारियल होता है उसका जो पानी होता है बहुत ही काफ़ी ज़्यादा निकलता है। अब देखिए पानी तो हमने निकाल लिया। अब आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है कि अब हमें नारियल तोड़ना होता है। तोड़ने कई तरीके हैं। सबसे पहले देख रहे हैं ना, ये जो तीन लाइन होती है ना, आपको हमेशा ही ये किसी भी जो ये तीन लाइन होती हैं, जब आप किसी चीज़ से, पत्थर से या हथौड़ी से इसे तोड़ने की कोशिश करते हैं, ठोकते हैं, तो आप इनके सेंटर में मारें। ये जो तीन लाइन है, तीनों लाइनों के बीच में बारी बारी से मारेंगे तो जो आपका नारियल टूटेगा बिल्कुल ऐसे टूटेगा जैसे चाकू से काटा गया, वो बिल्कुल आधा हो जाएगा, एकदम दो हिस्सों में बटेगा, वो भी बिल्कुल बराबर बराबर। तो बिल्कुल आपको ध्यान देते हुए बीच में इस, इसमें मारना है, वो भी सिर्फ लाइन के ऊपर। तो ये तो आप इस तरीके से तोड़ के निकाल सकते हैं। एक दूसरा तरीका बताती हूँ, गैस जलाइए। अच्छा, पहले कई बार कई लोगों ने बताया कि नारियल में जो है गर्म करके जब आप निकालते हो तो नारियल के पानी के कल जो है टेस्ट ख़राब हो जाता है, स्वाद बिगड़ जाता है। क्योंकि हमने जो पानी है बड़ी ही आसानी से निकाल लिया है बिना तोड़े ही नारियल को, तो अब कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ एक मिनट के लिए आपको रख देना है तेज़ आंच में। आप देखेंगे कि नारियल अपने आप ही चटकना शुरू हो जाएगा, जगह जगह से ये चटक जाएगा। आप देख भी सकते हैं कि बैक साइड से ये कैसे चटक भी गया है। तो बस इसे एक मिनट के लिए ही गर्म होना करना होता है। जैसे ही नारियल आपका इस तरीके से चटक जाए, दरार आ जाए, तो बस हमें बंद कर देना है। हमें सेल को जलाना नहीं है, आग में नहीं परिवर्तित करना है। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए तो तब आप क्या करेंगे, अगर आप इसे ज़्यादा देर तक या ज़्यादा तेज़ आंच में रखेंगे तो कई बार ये काफ़ी ज़्यादा चटक जाता है। अगर सॉफ्ट नारियल होगा तो वो और ज़्यादा चटक जाएगा। अब इसको हम धीरे धीरे से इस तरीके से किसी भी पत्थर से या किसी भी भारी चीज़ से, चाकू के पीछे की साइड से, अगर हैवी चाकू है तो उससे इस तरीके से हम तोड़ सकते हैं। तो हल्का हल्का सा बिल्कुल ठोकिए, अभी देखिए नारियल थोड़ा गर्म है, मैं गरम गरम ही दिखा रही हूँ क्योंकि थोड़ा टाइम मेरे पास कम था, इसलिए मैं ज़्यादा वेट नहीं कर सकी। अगर आप इसे थोड़ा सा ठंडा करके, यानी जितना आप हाथों में आसानी से ले सकते हैं, धीरे धीरे ठोकेंगे ना तो जो इसका छिलका होता है ऊपर का, ये अपने आप ही निकल जाता है, अपने आप से छोड़ देता है। जब भी आप आप नारियल लाइएगा तो ज़रूर आजमा करके देखिएगा। आप किस तरीके से नारियल फोड़ते हैं मुझे कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपके पास कोई नई ट्रिक है तो मुझे भी बताइएगा। सो अब यहाँ पे इसे हम धीरे धीरे मारेंगे इस तरीके से और नारियल जो है इससे बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इसके पहले भी मैंने नारियल तोड़ने की वीडियो शेयर की हुई है आपके साथ में, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये जो नारियल है आपका टूट जाएगा, लेकिन क्योंकि इसे गर्म करने की वजह से होता ये है कि जो इसका ऊपर का शेल होता है ना, वो नारियल से अलग होने लगता है ईजिली। ज़्यादातर क्या होता है, जब आप नारियल फोड़ते हैं फिर उसे चाकू से या पेचकस से, स्क्रू ड्राइवर से निकालते हैं नारियल और को छिलके से अलग करते हैं, और बहुत ही कई बार वो निकलता ही नहीं है, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट टूट के निकलता है और हाथ में भी कई बार चाकू या पेचकस लग जाता है। तो देखिए धीरे धीरे जब आप पूरे में ठोकेंगे ना तो ये जो सेल है, जो मोटा वाला छिलका है, ये अलग हो जाता है, अपने आप ही अलग हो जाता है गर्म की वजह से। और जैसे जैसे ये ठंडा हो जाएगा इसका टेस्ट भी नॉर्मल हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से अगर आप चाकू लगाएंगे, देखिए बहुत ही आराम से निकल आएगा। पूरे नारियल में आपको तीन से चार बार ही आपको चाकू, चम्मच या पेचकस लगाना पड़ेगा और नारियल खुलता चला जाएगा। और जब भी अगर आपको नारियल छीलना हो चटनी वगैरह के लिए तो आप इसी तरीके से फोड़ें। थोड़ा गर्म होने के बाद में नारियल हल्का सॉफ्ट हो जाता है। तो होता उससे ये है कि जब भी आप जो है दोस्तों चटनी बनाते हैं तो उसका छिलका उतारने में आसानी हो जाती है। और एक चीज़ आपको यहाँ पे एक टिप दे दूँ मैं कि जब भी आप नारियल की चटनी बनाएं तो ऐसा नारियल लें जो खूब पानी वाला नारियल हो, यानी कि ज़्यादा मैच्योर नारियल ना लें, उसकी चटनी अच्छी नहीं बनती है। चटनी पानी छोड़ देती है, रूखी रूखी बनती है, स्मूथ नहीं बनती है। तो अब हम यहाँ पे इनको जो है धुल लेंगे, क्योंकि हमने नारियल को थोड़ा सा ऊपर से गर्म किया था तो उसका जो काला था वो मेरे हाथों के थ्रू इसमें लग गया है। तो इसे खूब अच्छे से एक से दो बार हम साफ़ कर लेंगे। और इस तरीके से नारियल निकालने के मैंने आपको यहाँ पे दो तरीके बताए हैं। तो या तो आप गर्म करके निकाल सकते हैं बर्नर में, आग में इसे थोड़ा गर्म करके, या फिर जो लाइंस मैंने आपको दिखाई ना, जो तीन लाइन होती हैं, उन लाइन के बीच में जो मारेंगे धीरे धीरे पूरे उसमें जो मारेंगे तो बहुत ही अच्छे से नारियल टूटता है। जैसे कई बार आप देखते हैं ना। सो आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर।